नमस्कार, स्वागत है एक नए वीडियो में। Syrma SGS technology के हम क्वार्टर रिजल्ट देख लेते हैं। दो तरीके से ये देखी जाएगी, first half compare to last year का फर्स्ट हाफ और quarter and quarter yearly basis पर हम जो रेगुलर देखते हैं। मार्जिन का खेल है क्योंकि Syrma SGS और डिक्सन टेक, याद रखिए डिक्सन टेक में भारी गिरावट आई थी क्योंकि मार्जिन कॉन्ट्रैक्ट हुए थे। पूरा मार्जिन खेल है क्योंकि इनके मार्जिन बहुत ही थिन होते हैं, बहुत ही कम होते हैं, उसी मार्जिन में प्ले करते हैं। तो एक बार क्विकली देख लेते हैं रिजल्ट। पहले हाफ ईयरली देख लेते हैं किस तरह से परफॉर्म कर रहा है। बीस हज़ार एक सौ अस्सी मिलियन रुपीस का रेवेन्यू है, फिफ्टी परसेंट इंक्रीज है ईयर ऑन ईयर। लेकिन हमको देखना है मार्जिन, याद रखिए मार्जिन को देखना है। अगर आप इनके ग्राफिकल भी देखोगे ना तो पैट के मार्जिन जो है वो टू परसेंट इंक्रीज है, ये बहुत ज़्यादा इंक्रीज नहीं है लास्ट ईयर के फर्स्ट हाफ और इस ईयर के फर्स्ट हाफ से। नंबर में हम चलेंगे सिर्फ अगर हाफ ईयरली बेसिस पर, तो यहाँ आपको मार्जिन देखने हैं। फर्स्ट हाफ में 24.1 से 20% पर आ गए हैं, ये देखिए कॉन्ट्रैक्शन है 4.1 का। रेवेन्यू में जरूर बढ़ते हुए दिख रहा है, तेरह हज़ार से लेके बीस हज़ार पहुँच गए हैं, लेकिन मार्जिन जो परसेंटेज है उसमें दिक्कत है। एबिटा में देखेंगे आप और मार्जिन यहाँ स्टिल देखेंगे, एबिटा मार्जिन में यहाँ भी कॉन्ट्रैक्शन है। डिक्सन टेक हमने पहले भी बात की उसके बारे में, किस तरह से कॉन्ट्रैक्शन को मार्केट ने लेगा, तो देखना होगा यहाँ किस तरह से लेता है। क्वार्टरली बेसिस पे भी देख लेते हैं किस तरह से यहाँ पर हमको देखना है। आठ हज़ार चार सौ अट्ठाईस मिलियन रुपीज़ का इसमें seventeen percent year on year increase है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी जो है वो अच्छा है, एबिटा मार्जिन भी नाइन पॉइंट सिक्स है। देखिए नाइन पॉइंट सिक्स मार्जिन एक अच्छा मार्जिन होता है उस ई एम एस कैटेगरी में जहाँ ये ऑपरेट करते हैं। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी बढ़ा है year on year, quarter quarter भी, लेकिन अब जो इस शीट में हमको देखना है वो क्वार्टर क्वार्टर चेंज देखना है और ईयर ऑन ईयर चेंज देखना है। क्वार्टर देखना है हमको Q two F Y twenty five का और Q one F Y twenty five का। तो क्लियरली क्वार्टर क्वार्टर जो है वो सेल्स में तो रेवेन्यू में तो जरूर डिक्लाइन है अट्ठाईस परसेंट, लेकिन हम सीधा अगेन मार्जिन पे जाएंगे। सिक्सटीन पॉइंट वन से बढ़ के ट्वेंटी फाइव पॉइंट थ्री के प्रॉफिट मार्जिन है, अच्छे मार्जिन है, मुझे तो ठीक लगे। अगर आप एक्सपेंसेस और ऑपरेटिंग के भी मार्जिन देखोगे तो फाइव पॉइंट टू से बढ़ के नाइन पॉइंट सिक्स, यहाँ भी ठीक है। ओवरऑल पैट के मार्जिन भी देखोगे ना तो वन पॉइंट सेवन से बढ़ के फोर पॉइंट सेवन, थ्री परसेंट का इंक्रीज है। तो क्वार्टरली बेसिस पर तो ठीक है, ईयरली बेसिस पर डिक्लाइन है, तो एक मिक्स्ड रिजल्ट की तरह होगा। अब देखना है कि मार्केट किसको फर्स्ट किसको प्रीमियम देता है, क्या वो क्वार्टरली परफॉर्मेंस को रिव्यू देखेगा जहां वो एक एक्सपेक्ट करेगा कि एक रिसर्जेंस है, एक ग्रोथ वापस आ रही है, या वो देखेगा कि हाफ ईयरली बेसिस पर कि, कि किस तरह से ईयर ऑन ईयर बेसिस पर डिक्लाइन है। एक बार देख लेते हैं इनका इंडस्ट्री की है, ऑटोमोटिव सेक्टर से बहुत ज़्यादा इनको रेवेन्यू मिलता है, तो वहाँ पे आप देखोगे तो क्वार्टर एंड क्वार्टर ट्वेल्व परसेंट का इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर ट्वेंटी परसेंट का। कंज्यूमर, कंज्यूमर कौन सा सेगमेंट है जहां हमको गीज़र, मिक्सर, ग्राइंडर्स और इस तरह के जो इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट होते हैं उसमें चिप्स आते हैं। अगर आपके पास वाटर प्योरीफायर है, एओ स्मिथ वगैरह का, उसमें भी यूज़ करते हैं। वहाँ पे इनको डिक्लाइन है 56% क्वार्टर क्वार्टर, तो वहाँ सडन डिक्लाइन है, बट आई थिंक दिवाली में पिक करेगा या हो सकता है कि प्रीवियस स्टॉक पहले से ही हो से और उसमें सेल ना हो, इसीलिए नया ऑर्डर ना आ रहा हो, ये एक बड़ी वजह हो सकती है। हेल्थ केयर में देखोगे ट्वेल्व परसेंट का इंक्रीज़ है, थर्टीन परसेंट का इंक्रीज़ है इंडस्ट्रियल सेगमेंट में, अच्छा बाकी हर जगह इंक्रीज़ है, लेकिन ओवरऑल क्योंकि छप्पन परसेंट कंज्यूमर सेगमेंट में काफ़ी बड़ा सेगमेंट है और जो डिक्लाइन है क्वार्टर क्वार्टर वो बड़ी है, इसीलिए अट्ठाईस परसेंट डिक्लाइन आ रहा है। ईयर ऑन ईयर अभी भी सेवनटीन परसेंट का इसमें इंक्रीज है। Syrma SGS के बारे में हमको पता ही है कि पीसीबी बनाते हैं, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड्स बनाते हैं, असेंबली बनाते हैं, रेडियो फ्रिक्वेंसी आईडी बनाते हैं, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और अलग अलग पार्ट्स बनाते हैं, memory, USB drive, RAM modules बनाते हैं। इनका जो आप क्लाइंटेल देखोगे वो अच्छा है। टीवीएस मोटर कंपनी, जहाँ ऑटोमोटिव सेक्टर जो है वो अच्छा है, टीवीएस है, एओ स्मिथ जैसे वाटर प्योरीफायर वगैरह बनाते हैं, ये बॉश है, यूरेका फोर्ब्स है, तो अच्छा है। एटमबर्ग भी काफ़ी अच्छा है। तो मिक्स आता है इंडिया से स्टिल अभी भी इनका मेजर चंक आता है। तो यहाँ और अभी अभी हमने न्यूज़ भी देखी थी जहाँ पुणे में इन्होंने एक नई फैसिलिटी बना ली थी जहाँ ये ऑटोमोटिव सेक्टर को ये केटर करेंगे। अच्छी सी इंडस्ट्री है, नई बनी है, अगले क्वार्टर से उसका रिजल्ट आना शुरू होगा, उसका रिजल्ट रिफ्लेक्ट होना शुरू होगा, तो उसको भी एक बार देखेंगे। टेक्निकली साइड हम चार्ट पे देख लेते हैं, तो हम पहले भी इसको डिस्कस कर चुके हैं। इस सपोर्ट लाइन के आसपास इसने टिकने की कोशिश की है, एक बार सपोर्ट लिया है, देखिए एक बार सपोर्ट लिया, दो बार सपोर्ट लिया, तीसरी बार इसने ब्रेक कर दिया है। मार्केट में सेंटीमेंट वैसे भी नेगेटिव है, डिक्सॉन टेक की धुलाई हुई थी तो इसको भी तकलीफ झेलनी पड़ी थी। अब देखने किस तरह से इसको मार्केट झेलता है, लेकिन इसने इस सपोर्ट को दो बार फेस किया और तीसरी बार तोड़ दिया। देखिए यहाँ इसने हाई मेंटेन किया था, लेकिन ये जो हाई था ये लोअर था, तो क्लियरली एक डिक्लाइन का है। और यह तो कुछ भी नहीं है, अगर आप एक ओवरऑल व्यू देखोगे, ग्लोबल व्यू देखोगे तो ऊपर से आधा हो चुका है। एक काम करते हैं वीकली बेस पे लगा लेते हैं ताकि हमको क्लियर इसे देखने को मिले। तो वीकली बेस पे आप लगाओगे ना तो होगा कि ऊपर से जो ये इसने नीचे लोअर लो लोअर हाई का पैटर्न था वो चलता ही जा रहा था। इस लेवल पे जो सर्ज था यहाँ पे कोई सपोर्ट लेवल नहीं है, इसीलिए डाउन जब भी नीचे जाएगा तो सपोर्ट नहीं मिल रहा है। यहाँ पर देखिए एक सपोर्ट था, कोशिश की नहीं हो पाया, यहाँ पर एक सपोर्ट था, कोशिश की नहीं हो पाया। तो ये जो सडन मूवमेंट आता है ये जब वापस से में रेजिस्टेंस का काम नहीं करता या सपोर्ट भी नहीं मिलता, सॉरी, तो यहाँ पर एक चीज़ मुश्किल है यहाँ पर कि सपोर्ट नहीं मिलेगा। लेकिन एक सपोर्ट अगर हम ड्रॉ करें जो इसका प्रीवियस हाई था, यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया था, ऊपर से ये पहले ही बहुत ज़्यादा नीचे आ चुका है। अगर आप हम देखें कि इसने अपने ऑल टाइम हाई से ये अभी अभी कहाँ पर है तो 46% नीचे है। और अगर यहाँ पर आता है नेक्स्ट रेजिस्टेंस पर जो एक मेजर चंक दिख रहा है हमको, तो ये ऑलमोस्ट 56% के डिक्लाइन पर है।
ऊपर से इतना रिलीफ आई थिंक इस पॉइंट पे तो ये अट्रैक्टिव हो जाएगा। फिलहाल अगर इसको रिसर्जेंस करनी है तो यहाँ से इसको वीकली बेसिस पर इंप्रूवमेंट दिखाना होगा, एक क्लियरली हायर हाई बनाना होगा। एक अगर ये इस तरह से हायर हाई का पैटर्न ड्रॉ करेगा तब हम कहेंगे कि इसमें रिवर्सल का साइन आना शुरू हुआ। अगर 50 वीकली देखोगे वो भी उसके ऊपर है, 50 100 वीकली देखोगे उसकी भी है। 200 ओपन करने का फ़ायदा नहीं क्योंकि अभी उतने वीक्स हुए नहीं हैं। न्यू एमर्जिंग कंपनी है, ईएमएस कैटेगरी नहीं है, ग्रोथ की कंपनी है। याद रखिए ग्रोथ सेक्टर में वो कंपनी जिसका मार्जिन बहुत थिन है, थोड़ा सा रिस्की हो जाता है। तो अगर आप रिस्क प्रोफाइल आपकी है, आप झेल सकते हो तो इसमें जाना, रिस्क इसमें अभी बन सकता है। बहुत सारे इसमें ट्रेंड लाइन कुछ ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे इस तरह की, कि इस तरह का ट्रेंड लाइन यहाँ पर भी एक सपोर्ट दिख रहा है, बट आई डोंट थिंक कि ये सपोर्ट उतना वैलिड है क्योंकि जिस हिसाब से डिक्लाइन है उस हिसाब से बहुत तेज़ है। तो क्लियरली इसको यहाँ पर एक हायर हाई बनाना पड़ेगा और मुझे लगता है कि आराम से जिस तरह से इसमें फॉल आ रहा है 315 के लेवल भी आ जाएंगे, वहाँ तो अट्रैक्टिव हो जाएगा। और याद रखिए कोई वैसा recommendation नहीं है, सिर्फ चार्ट और स्टार चार्ट और स्टैट्स को रीड करने की प्रैक्टिस है। अगर आपको अच्छा लगी analysis तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब।